ये एपिसोड भी स्टार्ट होता है बिल्कुल उसी सीन से जहां पर सीनियर मिंगयू लुओ फैंग लीडर होंग और वॉरियर लीशन से ये कहते हुए चले जाते हैं कि अब यहाँ से तुम लोगों को अपने दम पर ही निकलना है और थ्री एक्स माउंटेन के हेडक्वार्टर्स तक पहुंचना होगा, तभी मैं तुम लोगों की हेल्प कर पाऊंगा। सीन चेंज होता हमें दिखाया जाता है लुओ फैंग के स्पेसक्राफ्ट को जो कि अभी भी उन्हीं माउंटेन्स के बीच में रुका हुआ था। अब सीनियर मिंगयू की बात सुनने के बाद लुओ फैंग और उसकी पूरी टीम स्पेसक्राफ्ट के अंदर आ जाती है, जहाँ पर बबाता आकर देखती है कि अटूका तो मजे से सो रही है, इसलिए वो डरावना फेस बनाते हुए उसके पास आती है, जिसे देखकर अटूका बहुत ही ज्यादा चौंक जाती है। उस बेचारी के तो होश ही उड़ जाते हैं। वो बबाता को देखकर जल्दी से अपना काम करना शुरू कर देती है। ये देखकर बबाता उस पर बहुत ज्यादा हंसती है कि ये कितनी ज्यादा डरपोक है। लुओ फैंग लीडर होंग और वॉरियर लीशन स्पेसक्राफ्ट के मॉनिटर पर देख रहे होते हैं कि हमारे आसपास क्या है, तभी उन्हें वार्निंग आने लगती है, जिसे देखकर लुओ फैंग थोड़ा सा हैरान हो जाता है और फिर उन्हें मालूम होता है कि रॉयल टीम ने बाकी सभी वॉरियर्स के साथ मिलकर अलायंस बना ली है और वह लुओ फैंग के आसपास फॉरेस्ट में इकट्ठा हो रहे हैं और तेजी के साथ फॉर्मेशन बनाते हुए इन्हीं की तरफ बढ़ रहे हैं। उन्हें अपनी तरफ आता हुआ देखकर बबाता कहती है, वो सब लोग तो हमारे बाहर जाने का रास्ता ब्लॉक कर रहे हैं। ये कहते हुए वो काफी परेशान हो जाती है और लुओ फैंग के पास आते हुए उससे कहती है, एक बार जब उन्होंने हमें चारों तरफ से घेर लिया तो फिर हम यहाँ से बचकर नहीं निकल पाएंगे। जिस पर लुओ फैंग उससे कहता है कि इस सूरत में तो हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना चाहिए, इससे पहले कि वो लोग हमें चारों तरफ से घेरने में कामयाब हो जाएं। ये कहते हुए लुओ फैंग जिया की डेड बॉडी के पास आ जाता है, जिसे क्योगियो ने अपने हाथों में उठाया हुआ था। उसे देखते हुए लुओ फैंग काफी उदास हो जाता है और फिर अपनी स्पेस रिंग को यूज करते हुए उसे उसमें स्टोर करने लगता है और साथ ही साथ कहता है, मैं कसम खाता हूँ कि मैं यकीनी तौर पर तुम्हें इस रीलम विद इन रीलम से बाहर लेकर जाऊंगा। जिया को खो देने पर लुओ फैंग तो काफी ज्यादा उदास हो चुका होता है, इसलिए लीडर होंग और वॉरियर लीशन उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसे हौसला देते हैं। अब उसे स्पेस रिंग में स्टोर कर लेने के बाद लुओ फैंग बवाता से कहता है, चलो हमें यहाँ से बाहर निकलना है। तो वो बाता देखती है कि अटूका तो अब दोबारा से सो रही है, इसलिए वो उसकी चेयर को घुमाते हुए उसे झटका देती है। अटूका जल्दी से उठते हुए अपना काम करना शुरू कर देती है, मानो जैसे कि वो सोते हुए भी इनकी सारी बातें सुन रही थी। अब ये लोग अपने स्पेसक्राफ्ट को तेजी से उड़ाते हुए यहाँ से बाहर निकलने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि नाइन्थ प्रिंसेस के बहुत सारे स्पेसक्राफ्ट इन्हीं की तरफ बढ़ रहे होते हैं, जो कि तादाद में काफी ज्यादा थे। और इसी के साथ साथ जंगल में नाइन्थ प्रिंसेस के बहुत सारे वॉरियर्स भी लुओ फैंग की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन तभी अचानक से वो अपने मैप पर देखते हैं कि लुओ फैंग की लोकेशन तो चेंज हो रही है। ये देखकर वो सभी लोग एक जगह पर रुक चुके थे, लेकिन जो वॉरियर्स आसमान में फ्लाई करते हुए जा रहे थे उन्हें इस बारे में मालूम नहीं होता कि तभी अचानक से लुओ फैंग का स्पेसशिप उनके बहुत ही करीब से गुजरता है। इस स्पेसक्राफ्ट को अपने पास से गुजरते हुए देखकर ये सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे कि ये क्या हो रहा है। जबकि लीडर होंग, वॉरियर लीशन, लुओ फैंग होगी और बबाता ये देखकर कहते हैं, हाँ ये लोग तो हमें मारने की तैयारी कर रहे हैं। लुओ फैंग के स्पेसक्राफ्ट को अपने पास से इतनी तेजी से गुजरते हुए देखकर नाइन्थ प्रिंसेस के वॉरियर्स जल्दी से नाइन्थ प्रिंसेस को कॉल करते हैं और उनसे कहते हैं, योर मैजेस्टी, लुओ फैंग के एयरक्राफ्ट की लोकेशन तो चेंज हो चुकी है। हम लोग जो फॉर्मेशन बना रहे थे अब वो पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि लुओ फैंग का स्पेसक्राफ्ट बड़ी तेजी के साथ नॉर्थ ईस्ट की तरफ जा रहा है। नाइन्थ प्रिंसेस भी अपने सामने मॉनिटर पर यह देख रही होती है और उसे देखते हुए वो कहती हैं, लगता है उन लोगों को समझ आ गया कि हम क्या कर रहे थे, इसलिए वो लोग हमारी फॉर्मेशन के कंप्लीट होने से पहले ही यहाँ से बाहर जाना चाहते हैं।
इस बात पर वो हंसने लगती हैं और कहती हैं, हालांकि वो लोग हमसे बचकर भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें क्या लगता है कि वो आसानी से हमसे बचकर निकल जाएंगे? मेरे पास अभी भी अपर हैंड है, मैं भी देखती हूँ कि ये लोग हमसे बचकर कैसे भागेंगे। अब नाइन्थ प्रिंसेस के वो सभी स्पेसक्राफ्ट और वॉरियर्स जो कि लुओ फैंग की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन अब लुओ फैंग वहां पर नहीं है, इसलिए वो सब लुओ फैंग का पीछा करने लगते हैं और जिस तरफ वो जा रहा है उसी तरफ बढ़ने लगते हैं। फैंग भी अपने आसपास के सभी एनिमीज को मॉनिटर कर रहा होता है तो उसे मॉनिटर पर पता चलता है कि बहुत सारे स्पेसक्राफ्ट ने उसे ऑलरेडी घेर रखा है। ये देखकर वो हैरान हो जाता है कि हम तो अपने इतने सारी एनिमीज को पीछे छोड़ आए हैं, लेकिन अभी भी हमारे आगे और भी एनिमीज हैं। वो बातों से बताती है कि ये वो एनिमीज हैं जो कि हमारा पीछा नहीं कर रहे, बल्कि ये एक ही जगह पर रुके हुए हैं और इनका मोमेंटम बहुत ही स्लो है। ये कहते हुए वो सोचने लगती है कि आखिर ऐसा क्यों, जबकि लुओ फैंग कहता है ये काफी अजीब है। लीडर होंग समझ जाते हैं कि वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए वो बाता से पूछते हैं क्या तुम्हें पता है कि स्पेसक्राफ्ट के कितने यूनिट्स दूर से अटैक कर सकते हैं। उनकी ये बात सुनकर वो बाता जल्दी से चेक करने लगती है और चेक करते हुए शौक हो जाती है, जिस पर लीडर होंग, वॉरियर लीशन और लुओ फैंग उसके पास आते हुए देखने लगते हैं कि आखिर इतनी ज्यादा चौंक क्यों रही है। जैसे ही वो लोग मॉनिटर पर देखते हैं तो वो भी ये देखकर हैरान हो चुके थे कि ये स्पेसक्राफ्ट तो अपनी जगह पर खड़े हुए सिर्फ अपनी डायरेक्शन को चेंज कर रहे हैं। इस बात से उन्हें भी मालूम हो जाता है कि ये स्पेसक्राफ्ट कोई मामूली से स्पेसक्राफ्ट नहीं है, बल्कि ये पावरफुल लेजर वेपन से लोडेड है। बबाता उन्हें बताती है कि यहाँ पर टोटल 29 स्पेसक्राफ्ट हैं जो कि हम पर हमला करने के लिए खुद की पोजीशन को सेट कर रहे हैं। इसका मतलब है कि अब हमारे लिए बच पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। वहीं दूसरी तरफ हम उन स्पेसक्राफ्ट को देखते हैं जो कि वाकई में ही अपने लेजर वेपन्स को रेडी कर रहे थे। बबाता का शक यहाँ पर सही निकलता है। वॉरियर लीशन भी अपने रिस्टी डिवाइस पर यह देखकर घबरा चुके थे कि हाँ, वो लोग तो वाकई में ही अपने लेजर वेपन से हम पर निशाना लगा रहे हैं। अब बबाता भी सोच में पड़ चुकी थी कि मैं क्या करूं। लीडर होंग और लुओ फैंग भी एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं कि क्या किया जाए, जबकि उन लेजर वेपन्स वाले स्पेसक्राफ्ट में मौजूद वॉरियर्स अपने लेजर वेपन्स को चार्ज करना शुरू कर देते हैं। ये बात लुओ फैंग और बाकी सबको भी मालूम हो जाती है। अब वो स्पेसक्राफ्ट अपने लेजर वेपन्स को चार्ज कर लेने के बाद लुओ फैंग के एयरक्राफ्ट को निशाना बनाते हैं और टारगेट लॉक कर लेते हैं। ये बात जैसे ही बबाता को मालूम होती है तो वो जल्दी से अटूका के पास चली जाती है और उसे पकड़ते हुए अपने स्पेसक्राफ्ट का सारा कंट्रोल उससे ले लेती है और फिर इन सभी लेजर वेपन्स के अटैक से बचने के लिए एक सेफ रास्ता कैलकुलेट करने लगती है। वो होलोग्राम का यूज करते हुए ये सारी प्लानिंग कर रही थी तो लुओ फैंग भी देख पा रहा था कि बबाता के लिए ये कितना ज्यादा मुश्किल है। कुछ ही देर में बबाता सारी प्लानिंग कर लेती है और उन्हीं के स्पेसक्राफ्ट की लेजर वेपन से उन्हीं के स्पेसक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय करवाने का भी प्लान बना लेती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वो अपने एनिमी की एनर्जी को भी चेक कर लेती है कि ये लोग कितनी देर तक हम पर हमला कर सकते हैं। अपने एनिमी के हर तरफ से हमला करने के एंगल्स और सोर्सेज का भी मालूम कर लेती है। बबाता तो काफी ज्यादा स्मार्ट है। नाइन्थ प्रिंसेस अपने सभी स्पेसक्राफ्ट के लेजर वेपन्स को चार्ज हुआ देकर उन्हें ऑर्डर दे देती है, शूट करो। ये कहते हुए वो काफी ज्यादा खुश भी हो रही थी। इसी के साथ वो सभी लेजर वेपन्स लुओ फैंग के स्पेसक्राफ्ट के ऊपर हमला करना शुरू कर देते हैं, जबकि बबाता अपनी प्लानिंग के हिसाब से अपने स्पेसक्राफ्ट को बड़ी आसानी से उन सभी लेजर अटैक से बचाते हुए ले जा रही थी और इसे काफी इंजॉय भी कर रही होती है। स्टार्टिंग में तो बबाता अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग उनके सभी लेजर अटैक से आसानी से बच पा रही थी, लेकिन अब उसके प्लान के खत्म हो जाने के बाद बबाता के लिए उन सभी लेजर वेपन्स के अटैक से बच पाना मुश्किल हो रहा था। उन सभी लेजर वेपन से बचते हुए स्पेसक्राफ्ट।
तो सेफ था, लेकिन अंदर स्पेसक्राफ्ट की हालत काफी ज्यादा खराब होती है क्योंकि लुओ फेंग चेयर पर नहीं बैठा था और उसने सीट बेल्ट नहीं लगाया था। इस वजह से वो लोग कभी इधर से उधर तो कभी इधर से उधर पटक जा रहे थे। अब बबाता साथ ही साथ लेजर वेपन से बचने की तैयारियां भी कर रही होती है और स्पेसक्राफ्ट को भी कंट्रोल कर रही थी। इस सिचुएशन को संभाल पाना अब उसके लिए भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका था और वो भी काफी परेशान हो जाती है क्योंकि लेजर वेपन्स के हमले रुक ही नहीं रहे थे। इसीलिए वो यहाँ पर अपनी एक छोटी सी ट्रिक चलती है और एक प्रोटेक्टिव शील्ड को अपने स्पेसक्राफ्ट के पीछे छोड़ देती है, जो कि आसमान में एक बड़ा सा प्रोटेक्शन बैरियर बना लेता है, जिसके साथ आकर नाइन्थ प्रिंसेस के बहुत सारे स्पेसशिप टकरा रहे थे और टकराने की वजह से वो सभी के सभी डिस्ट्रॉय होते जा रहे थे। लेकिन तभी पीछे से नाइन्थ प्रिंसेस का एक लेजर वेपन वाला स्पेसक्राफ्ट अपने लेजर अटैक से उस शील्ड पर हमला करता है, जिसकी वजह से वो डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। ये देखकर बबाता को उस पर गुस्सा तो आता है, लेकिन फिर से वो अपने स्पेसक्राफ्ट को कंट्रोल करने में लग जाती है। नाइन्थ प्रिंसेस अपने स्पेसक्राफ्ट में बैठी हुई ये सारा नजारा मोनिटर पर देख रही होती है। बबाता के लिए अब उन लेजर अटैक से बच पाना मुश्किल हो चुका था, इसलिए वो अपने स्पेसक्राफ्ट की डिफेंस एनर्जी शील्ड एक्टिवेट कर देती है। एनर्जी शील्ड के एक्टिवेट होते साथ ही एक लेजर अटैक उनके स्पेसशिप के ऊपर आकर लगता है, जिसकी वजह से एनर्जी शील्ड की आधी पावर तो जा चुकी थी। बबाता स्पेसक्राफ्ट को संभालते हुए पैनिक करने लगती है और कहती है कि हमारे स्पेसक्राफ्ट का टारगेट काफी बड़ा है, जिसकी वजह से अब इसे उनके हमलों से बचा पाना मुश्किल हो रहा है। हम चाहे किसी भी रास्ते से जाएं, लेकिन इनके अटैक से बच पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। अभी या थोड़ी देर बाद हम लोग इनके हमलों से डिस्ट्रॉय हो ही जाएंगे। लुओ फेंग खुद को संभालते हुए खड़ा होता है और वो बाता से कहता है, जल्दी करो और चारों तरफ से घिरने से बचो, हमें किसी ना किसी तरह करके यहाँ से निकलना ही होगा, तुम ऐसे ही हिम्मत नहीं हार सकती। वो बाता इसलिए घबरा रही थी क्योंकि वो ऑलरेडी चारों तरफ से घिर चुके हैं, उनके लिए यहाँ से बचकर निकल पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। नाइन्थ प्रिंसेस अपने मोनिटर पर यह देखकर काफी ज्यादा खुश हो रही होती है और फिर खुश होते होते अपनी एक चुटकी बजाती है। उनकी चुटकी बजाते साथ ही उनके जितने भी स्पेसक्राफ्ट लुओ फेंग के आसपास थे वो सभी के सभी एक साथ लुओ फेंग के स्पेसक्राफ्ट के ऊपर हमला कर देते हैं। ये देखकर लुओ फेंग भी समझ चुका था कि अब हम यहाँ पर नहीं बच पाएंगे, इसलिए वो कहता है अब सिर्फ हमारे पास यही एक रास्ता है। उसके इतना कहते साथ ही नाइन्थ प्रिंसेस के सभी के सभी लेजर अटैक्स आकर उनके स्पेसक्राफ्ट के साथ टकराते हैं और वहां पर एक जोरदार ब्लास्ट होता है। इस धमाके को देखकर नाइन्थ प्रिंसेस तो काफी ज्यादा खुश हो रही होती है क्योंकि उन्हें यह लग रहा था कि लुओ फेंग पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुका है। उनके स्पेसक्राफ्ट और वॉरियर उस धमाके वाली जगह पर आकर धुआं हटने का इंतजार करने लगते हैं और ये देखने के लिए बेकरार होते हैं कि लुओ फेंग मर चुका है या नहीं। लेकिन जैसे ही वहां से धुआं हटता है तो उन्हें वहां पर कुछ भी नजर नहीं आता। नाइन्थ प्रिंसेस ये देखकर काफी ज्यादा शौक हो चुकी थी। आप लोग उनका रिएक्शन तो साफ ही दे सकते हैं कि बेचारी का यहाँ पर क्या हाल हो चुका था। इसी के साथ उनके मोनिटर पर आता है टारगेट लॉस्ट। ये देखकर तो नाइन्थ प्रिंसेस की खुशी अचानक से गुस्से में बदल जाती है और वो कहती है, क्या उन लोगों ने सभी अटैक्स से बचने के लिए अपने स्पेसक्राफ्ट को स्टोरेज रिंग में स्टोर कर लिया है? मैं इन्हें छोड़ूंगी नहीं। जबकि दूसरी तरफ हम बबाता को देखते हैं जो अपने वर्चुअल वर्ल्ड में बैठी हुई लुओ फेंग उसकी टीम को बाहर निकालने के लिए कैलकुलेशन कर रही होती है कि अब मैं इन्हें यहाँ से सेफली कैसे बाहर ले जाऊं। और वो अटूका को भी स्पेस रिंग से बाहर यहाँ वर्चुअल वर्ल्ड में ले आती है। अटूका वहाँ पर आती है तो हम देखते हैं कि उस बेचारी के तो होश उड़े हुए थे और वो काफी ज्यादा गुस्से में होती है। वो बबाता पर भड़कते हुए उस पर हमला करने के लिए जा रही होती है तो बबाता अपनी टेल से उसे पकड़ लेती है। वो गुस्से में कहती है, मैं अभी बस मरने ही वाली थी, पिछले कुछ दिनों से तुम बार बार मेरे सिस्टम को हैक कर रही हो अगर तुम मुझे मारना चाहती हो तो वैसे ही मार डालो ना, अगर नहीं तो मैं भी एक एआई हूँ और मेरे भी कुछ राइट्स हैं, तुम्हें मेरी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अटूका ये कहते हुए बुवाता पर काफी ज्यादा प्रेशर डाल रही थी, जबकि बुवाता उसकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती और अपना काम कर रही होती है। जैसे ही बुवाता अटूका की तरफ देखती है तो अटूका बेचारी तो फिर से डर जाती है। सोच लीजिए बुवाता का कितना ज्यादा खौफ है कि इतने ज्यादा गुस्से में होने के बावजूद भी वो उससे डर रही है। सीन चेंज होता है और दूसरी तरफ हमें लुओ फैंग और उसकी टीम को दिखाया जाता है जो कि फ्लाई करते हुए वहां लीटिंग वर्ल्ड से बाहर निकलने के लिए जा रहे थे। वॉरियर लीशन कहते हैं, पहले वो लोग हमारे एयरक्राफ्ट को कंटिन्यूसली ट्रैक कर रहे थे, जिस वजह से उनके लिए हमें ढूंढ पाना आसान था, लेकिन अब क्योंकि हमारे एयरक्राफ्ट के सिग्नल डिसअपियर्ड हो चुके हैं इसलिए हमारा टारगेट भी स्मॉल है, इसलिए वो लोग जल्दी हमें नहीं ढूंढ पाएंगे। लीडर होंग उनकी ये सारी बात सुनकर कहते हैं, इसके बावजूद भी वो लोग जल्दी ही हमें दोबारा ढूंढ लेंगे। वो भी इतना कहती हैं कि तभी उन पर दोबारा से लेजर वेपन से हमला होना शुरू हो जाता है। वो लोग ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि क्या उन्होंने इतनी जल्दी हमें ढूंढ लिया। इस लेजर अटैक से खुद को बचाने के बाद जैसे ही वो लोग अपने सामने देखते हैं तो वो ये देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं कि यहाँ पर तो अलग अलग फोर्सेस एक दूसरे के साथ वॉर कर रही हैं। हम भी देखते हैं कि इस वॉर में लातादाद स्पेसक्राफ्ट और वॉरियर्स एक दूसरे के ऊपर हमला करते हुए बेरहमी से एक दूसरे को मार रहे थे। कोई भी किसी पर जरा सा भी रहम नहीं दिखा रहा होता और उसके सामने जो कोई भी आ रहा था उसे मारते जा रहे थे, या तो खुद मर रहे थे या तो सामने वाले को मारते जा रहे थे। इनमें हम थ्री एक्स माउंटेन और बेलोंग सिटी के वॉरियर्स को भी फाइट करता हुआ देखते हैं। तभी उस वॉर में एक पोर्टल ओपन होता है और उसमें से बेहू होल के स्पेसशिप्स बाहर आते हैं और वो भी वहां पर आते ही दूसरे स्पेसशिप्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में कि आखिर ये वॉर किस लिए हो रही है। तो दोस्तों अगर आप इसका नेक्स्ट एपिसोड कल सुबह मॉर्निंग एट ए एम पर देखना चाहते हैं तो जल्दी से इस वीडियो के नीचे टू थाउजेंड कमेंट्स कंप्लीट कर दीजिए।